Hello friends, cbse board 2020 board exams की बात करें तो क्लास 10 का अगला पेपर साइंस का है। और साइंस की हम एक और बात करें तो साइंस के नंबर आपको आगे चल के सब्जेक्ट्स चूज करने में आपको बेहद जरूरी होते हैं। तो ऐसे में हमें साइंस की अच्छी तरीके से तैयारी करनी चाहिए। उससे पहले मैं आपको एक लास्ट पेपर की बात कर लूँ तो आपका हिंदी का पेपर हो चुका है। मैंने हिंदी के पेपर के काफ़ी स्टूडेंट से एनालाइज किया तो मुझे पता चला कि आपका लास्ट का डी सेक्शन हार्ड था। आपका पेपर में हिंदी का कौन सा सेक्शन आपको मिला था, आपका पेपर हिंदी का कैसा गया, एक बार नीचे आप कमेंट में मुझे जरूर बता दीजिएगा, जिससे आपकी भी राय मुझे पता चल जाए कि कैसा गया आपका पेपर और कितना आपने अटेंड किया और कितने मार्क्स आपने एक्सेप्ट करते हैं। तो चलिए देखिए, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सीबीएसई बोर्ड का एक सैंपल पेपर है जो मैंने लास्ट के कुछ ईयर का आपने पेपर देखे। अभी लास्ट के आपका हिंदी का पेपर हो चुका है, इंग्लिश का पेपर हो चुका है। इन पेपरों में हमने एक चीज देखा कि जो सीबीएसई बोर्ड के जितने भी क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं सीबीएसई बोर्ड के लेटेस्ट सैंपल पेपर के बेस पर ही आ रहे हैं। तो ऐसे में सीबीएसई का साइंस का सैंपल पेपर है, इसे हर एक स्टूडेंट्स को सोल्व करना जरूर चाहिए। तो चलिए बिना देर करते हुए साइंस के ये लेटेस्ट सैंपल पेपर 1920 का आप सैंपल पेपर देख सकते हैं जो सीबीएसई बोर्ड ने रिसेंटली जारी किए थे। तीन सैंपल पेपर का आपको एक बार जरूर से जरूर करना चाहिए। तो चलिए बिना देर करते हुए शुरू करते हैं। देखिए पेपर की बात करें तो आपका सेक्शन ए से पेपर देख सकते हैं, कुछ एक मार्क्स के आपके क्वेश्चन इस तरीके से आपको एक मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो इसी तरीके से हम इसी में और बात करें तो इसमें एक नंबर के क्वेश्चन आप देख सकते हैं जिनमें एमसीक्यूज भी आपके हैं। तो जैसे कि एमसीक्यू मैं आपको दिखाता हूँ, तो इन सारे क्वेश्चंस को आप देख सकते हैं। इनका सॉल्यूशंस की अगर बात करें तो आप अगर कहते हैं तो नीचे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इनका सॉल्यूशंस आपको जरूर से जरूर प्रोवाइड करा दूंगा, अगर आपके कमेंट्स इस रिगार्डिंग आते हैं तो। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, ये एमसीक्यू के क्वेश्चन है। एमसीक्यू के क्वेश्चंस में आपको भी ऑप्शनल देखने को सामने मिल रहे हैं। इस आप क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन नंबर 7 8 ऐसे तमाम क्वेश्चंस देख सकते हैं जो एमसीक्यू के क्वेश्चंस है। तो इनमें आपको चार ऑप्शंस आपको देखने को सामने मिल रहे हैं। तो इसी तरीके से हम आप बात करें तो क्वेश्चन नंबर 9 10 आप इन सारे क्वेश्चंस को देख सकते हैं अच्छी तरीके से। देखिए हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट पेपर है, क्योंकि सीबीएसई ने स्पेशली इन सैंपल पेपर को जारी कर रखा है जो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के पूरी पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन है, क्योंकि लास्ट के हर एक पेपर्स आपको इसी पैटर्न पे जो सीबीएसई बोर्ड ने सैंपल पेपर जारी किए थे इन्हीं पैटर्न पे सारे एग्जाम्स आपके हो रहे हैं। तो चलिए बिना देर करते हुए सेक्शन बी से बात करते हैं। तो सेक्शन बी आपका थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। इनमें देखिए सारे क्वेश्चंस आप इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चंस आप एक बार जरूर से जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एक न एक क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चंस आपको बोर्ड एग्जाम्स में देखने को सामने मिलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो जाता है। इसी, इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 16, 17 देख लीजिए, 18 देख लीजिए, सारे क्वेश्चन आपका लाइफ प्रोसेस एक इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर हो जाता था। लाइफ प्रोसेस के आप डायग्राम्स को भी अच्छी तरीके से करिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं तो उन क्वेश्चन को एक बार अच्छी तरीके से आप जरूर से जरूर करके जाइएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर 20 में देख सकते हैं ये मेंडल का एक्सपेरिमेंट है, तो मेंडल वाला एक्सपेरिमेंट को एक बार जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एक ना एक क्वेश्चन आपको 3 मार्क्स में इस टाइप के क्वेश्चन देखने को सीबीएसई बोर्ड में कई बार सामने आ चुके हैं। ऐसे में आप तमाम सारे क्वेश्चंस देख सकते हैं। लाइट चैप्टर को अच्छी तरीके से पढ़िए, लाइट चैप्टर से आ, आई, आइस के जितने भी आपके डिजीज हैं, आई डिजीज करेक्शंस, ये सारे क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से पढ़ के जाइए। डायग्राम की बात करें तो डायग्राम आपके काफी सारे हैं, जिनमें एक हार्ट का भी डायग्राम है, तो हार्ट का डायग्राम देखिए, नेफ्रॉन का डायग्राम देखिए, ये सब इंपॉर्टेंट डायग्राम है। इनके फंक्शंस को भी एक बार अच्छी तरीके से देख के जाइएगा तो सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के मोटिव से। बोर्ड एग्जाम्स के आपकी काफी कम समय बच रहे हैं, तो ऐसे में आप अपनी तैयारियों को जितनी तेज कर सके उतनी तेज कर सके, अपने टाइम को बढ़ा दीजिए। आप अगर आप चार घंटे पढ़ रहे हैं तो उसको पाँच घंटे कर लीजिए। Number twenty nine to question number thirty, इस टाइप के क्वेश्चन देख सकते हैं आप। एनसीईआरटी बुक को जरूर से जरूर करिएगा, क्योंकि एनसीईआरटी बुक से ही आपके बोर्ड एग्जाम पे पेपर्स आने वाले हैं। लास्ट कुछ पेपर्स को हम देखें तो सारे क्वेश्चन, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी बुक से ही देखने को मिल रहे हैं। एनसीईआरटी पे आपका फोकस होना चाहिए। लास्ट के कुछ ईयर को पेपर को करिए। तो इसी तरीके से आप अपनी तैयारी को करते रहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद।